वाघॉब बात की सी नेटॉर करें यूदूरी सि centrye करते हुए हम बात करने वाले नेटॉर्किण के अंदर के बारे में इसके बारे महां बात करेंगे गए यहां जरुर्डте क्या पड़िये तो इसके लिए मैं थोड़ा सरी करना पड़ेगा और जाना पड़ेगा decoy scan के बारे में जो कि हमने Nmap की series को continue करते हुए पड़ा था पिछली बार decoy scan हमारी IP आइडेसों चुपाने कामें आता है तो इसके बारे में जाने सबसे पहले हम क्या करेंगे tcp port जब अगर open है तो हम क्या करते हम एक sin packet send करते हैं हमने हम देखा भी है tag s and small s and capital s तो इस तरीके से हम किसी भी तरीके से sin synchronization packet send करते हैं उस particular port के ओपर hp ping का इस्तिमाल करके या फिर nmap का इस्तिमाल करेंगे तो हम sin packet send करते हैं and then the target machine will respond with sin act or target machine अगर port open है तो sin act packet send करती है ओके और अगर port closed है तो वह rst packet send करती है ओके यह एक particular manner के अंदर करते हैं and then machine अगर कोई भी machine अगर sin act packet receive करती है जो कि अनुससेटेड होगे या suspicious होते तो उनको rst packet से reply करते हैं तो सबसे पहले हम nmap से scan करते हैं वह sin packet send करता है target के पास target reply करता है sin act packet से अगर port open है तो अगर port closed है तो rst packet और अगर कोई suspicious packet scan scan करता है तो rst packet तो यह पुरानी बात इसको side में करते हैं लेकिन idle scan ऐसे work नहीं करता इसको समझना थोड़ा सा मुश्केल है और यह बहुत अलग तरीके से work करता है इसके लिए सबसे पहले हमारे के पास एक ऐसा system होना चाहिए जो कि sin act packet से reply करता हो rst packet के साथ अगर हम की system पे अगर sin act packet send करें तो हमें rst packet से reply करें second requirement वो है silent PC मतला उस PC के उपर ज्यादा traffic जनरेट नहीं होना चाहिए उस server के उपर या उस machine के उपर ज्यादा ट्राफिक नहीं होना चाहिए हम जब बात करें तभी वो वर्क करना चाहिए internet से connect होना चाहिए इस ताइप से कुछ second thing system should allow the incremental IP ID what is IP ID IP ID हम जब भी कोई packet send करते हैं उसके header के अंदर एक IP ID होती है वो incremental होनी चाहिए ओके incremental IP ID होनी चाहिए और IP ID का आप वाइशाक से देख सकते हैं आप packet analyze करते हैं आप देख सकते हैं किसी भी packet के header के अंदर उसके एक IP ID जरूर होगी तो आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि open port के अंदर scan कैसे वह करता है आइडल scan कैसे वह करता है open port के अंदर okay point to be noted तो हमारा chapter थोड़ा आगे बढ़ता है सबसे पहले हम IP ID लेंगे zombie की इसकी zombie कौन होगा एक हमारा target जो कि हमारी अभी तीन conditions थी उनको satisfy करता हो okay जो तीन conditions को satisfy करता हो हमारे पास एक printer है जो की zombie है एक attacker है और एक target है तो सबसे पहले attacker इन्हें एक package send करेगा SYNAC और zombie की क्या qualification थी उसकी eligibility क्या थी वो यह थी कि कि वो SYNAC packets को RST packet से reply करेगा और वो उसने RST packet से reply किया लेकिन साथ में अपनी IP ID भी send की जो कि target ने अपने PC गंदर स्टोर कर ली ओके हमने SYNAC packet send किया target ने RST packet से reply किया और उसने IP ID स्टोर कर ली अब हम SYNAC packet send करेंगे target को ओके लेकिन attacker पागल नहीं है इसलिए उस SYNAC packet send करेगा किस की IP address है जॉंबी की IP address है मतलब printer की IP address है target को SYNC packet send करेगा और अगर port open है जैसे कि हम खहरे हैं कि हम open port के बरुबर कर रहे हैं तो target SYNAC packet से reply करेगा वह बहुलेगा okay SYNAC packet लेकिन जॉंबी क्या है वो तो मतलब पागल है मतलब उसको क्या कह रहा है कि SYNAC packet क्या होता है मुझे नहीं पता मैं RST packet से reply कर रहा हूँ यह unauthenticated packet से reply करता है और यहां पर हमारी IP ID increase हो जाती है by one मतलब हमारे last में पिछली बार 34 था इस बार 35 हो गया अगर नहीं देखा तो वापस से जागे पीछे देख किया हो अगे बढ़ते हैं अब क्या करेगा अगेन इसके इंदी जॉंबी साइप आइडी अब टार्गेट वापस से इसको सीनेक पेकर करेगा क्योंकि इसको आइप आइडी वापस से चाहिए यह वापस से रिप्लाइ करेगा और अगेन 64 वापस से एक इंक्रिमेंट हो गया तो यहीं इसका लॉजिक बोलता है अगर आइप आइड्रेस थोड़ी सी स्क्रीन बनाते हैं इसको फिर बात करेंगे आगे कंक्लूजिन यह है अगर आइप आइडी इंक्रिमेंट होती है बाइट टू एक जब हम उसे स्कैन करते हैं और जब जब वह आरे स्टी जो सी नएक पैकेट जब टार्गेट उसको बेजता है तो ओपन पोर्ट होगा तो दो बार आइप आइड इंक्रिमेंट होते हैं लेक इंक आइप आइड एक बार में ही इंक्रीज होगी एक ही इंक्रीज होगी तो सबसे पहला टार्गेट जो हमेशा फर्स टेप सेम होती है और जो की है टार्गेट सीन एक पैकेट बेजेगा जॉम्बी के पास जॉम्बी रिप्लाइ करेगा 34 लास्ट में RST पैकेट से क्यों zombie की qualification यह कहती है कि वो sin एक packet को reply करेगा RST packet से अब आगे बढ़ते हैं अब हम यहाँ पे send करेंगे sin packet to the zombie zombie को packet send करेंगे और नई zombie के IP address से target को IP packet send करेंगे sin packet send करेंगे zombie की IP address target को ओके लेकिन target reply तो करेगा लेकिन किसे करेगा आपको लगता है port close है point to be noticed या तो filter है या closed है तो वो reply करेगा RST packet से ओके and then हम आगे बढ़ते है RST packet से जब reply किया IP ID increase ही नहीं हुई उसकी point to be noted RST packet से जब उसने reply किया तो zombie बोलता है मिरे को RST packet से क्या है मैं notice ही नहीं करता है मैं तो work करता हूं से इन एक packet के ऊपर RST packet कुछ नहीं nothing तो हमने वापस zombie को scan किया और zombie ने फिर से reply किया और इस बार IP ID सिर्फ एक बार increment हुई क्योंकि वो इस बार हमने जब वापस से scan किया तब एक बार ही increment हुई यहाँ पर 35 हो गया जब target ने जब इसको zombie को reply किया क्योंकि हम zombie के IP address से send कर रहे थे तब ऐसा नहीं हुआ तो मैं एक बार वापस से आपको इस चीज़ को explain करना चाहूंगा पीछ आते हैं कि that's the important thing हमने SYNAC packet sent किया zombie को zombie ने reply कि RST packet से last में उसके IP ID में 34 था मैं last को focus कर रहा हूँ IP ID ऐसी बड़ी सी होती है चोटी भी होती है ऐसी कोई जरूरी बात नहीं है हमने IP ID ले लिए attacker ने capture कर लिया आगे बढ़ते हैं अब यहां पर attacker जी आगए attacker ने zombie के IP address से packet send किया target को अपनी IP address से नहीं zombie के IP address से अब target के पास तो zombie के IP address गई है तो वो zombie को reply करेगा RST packet से कि भाई मेरे port क्लोज्ट है तो से नहीं पैकेट तो में reply करूँगा नहीं मैं RST packet बेज रहा हूं और zombie बोलता है RST packet क्या होता है मुझे पता ही नहीं मेरे फरक ही नहीं पड़ता है RST packet मतलब nothing मैं कुछ भी नहीं करूँगा ignore this हम वापस से scan करते हैं से नहीं पैकेट बेज के और zombie वापस से हमें एक increment ID हम जितनी बार zombie को scan करेंगे उतनी बार उसकी IP ID इंक्रीज हो जाती है इसे ही कहते है incremental IP ID तो हमारी IP ID एक ही ही बार इंक्रीज हुई इस पार और अब इसे बार फैकता है बहुत हो गया IP ID सबसे पहले हमारा काम होगा एक ऐसा suitable host find out करना जो कि हमारी उन तीनों कंडिशन को satisfy करें और इसके लिए सिंपल एक स्क्रिप्ट है जो कि है IP ID SEQ और ओके मैं थोड़ा सा एक्स्पिन करता हूं यहां पर हम port at you को specify करें जिसे इस थोड़ी सी इस प्रेट नहीं कर सकते हैं टाइम थोड़ा ज्यादा लगेगा ओके बात करते हैं जब मैंने इसकेन पर फोर्म किया तो मुझे क्या मिला आपको पता है मैंने इसको 1000 पर भी किया लेकिन मुझे कोई result नहीं मिला और यह बहुत ही मुश्किल होता है तब बोलते तो है कि बहुत ईजीली मिल जाता है लेकिन मुझे नहीं मिला स्क्रिप्ट से आपको मिले तो मुझे कमें स्क्षिन में बताना कि कौन सा था मैं भी यूज करूंगा उस जॉंबी की आई-पी को लेकिन अगर आपको मिलता है तो किस टाइप का होगा तो मैं एक पिच्चर शो कर रहा हूं इस टाइप का अगर वह आई-पाइडी रेंड करूं मैं अब में को मिलना तो चाहिए लेकिन इससे पहले आगे बढ़ने से पहले हम इसे कुछ बात कर लेते हैं इतना घूम फिर क्याता है तो यह लो तो ही दूसरा यह डिफिकल्ट टू फाइंड इस जॉंबी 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 को स्कैन करता है फिर टार्गेट को बे पता पता डिफ्रेंशिट नहीं कर पता कि पोड़ ए या फिल्टर डे इसके लिए ख्लोज और फिल्टर बोर दोनों से मैं तो यह इसका डिसाइडवांटेज है जूसरा टाइम कंजूमिंग आइम कंजूमिंग से मेरा लेना देना यह है कि यहां पर एक आईडिल स्कन को इसका सबसे पार्ट है और यह स्लोबी है तो बस ऐसी बात है लेकिन सबसे पहले यह जूम्बी फाइंड करना डिफिकल्ट क्यों है या वर्डेबल पीडि में पीसी नहीं है बहुत है लेकिन इसका सबसे पहला जो रीजन आता है कि मोस्ट अब ऑपरेटिंग सिस्टम अब्सेस करते है मतलब रेंडम आई-पी इडी का इस्तेमाल करते है इसका मतलब हो गया कि फॉल्स पॉजिटिव सी यहां पर मतलब है कि आपको गलत आउटपूट वह देख सकते है ऐसा नहीं है कि वह आपको गलत वैल्यू रिटन करेंगे जो कि वर्क नहीं करेगी और औ आपको गलत वैल्यू देता है वैसे प्लस पॉइंट है यहां पर और बहुत सारी ISP इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर इस टाइप की स्कैनिंग को ब्लॉक कर देते हैं समझधार होते हैं वह इतना तो डिटेट करी सकते हैं कि यह सब क्या हो रहा है एना तो इस टाइप क ब्लॉक कर देते हैं लेकिन एक फिर भी मुझे चाहिए तो मैं एक किसी का PC ले सकता हूं विद्परिसिन with permission एक वर्नेबल PC ले सकता हूं और उससे हम स्कैन कर सकते हैं या फिर एक printer printer IOT devices या फिर scanners ऐसी जो devices होती है IP ID से वर्नेबल होती हैं तो आप इनका इस्तिमाल कर सकते हैं एन मैप इसे रिकमेंड करता है वैसे दूसरा आप क्लाउड के ओपर किसी वर्नेबल OS को को होस्ट कर सकते हैं लेकिन अगे बढ़ता है आई-पी आप चलो ठीक है माल यह हमें एक जॉंबी मिल गया इतनी मैनत के बाद में तो स्कैन कैसे करेंगा सिंपल है एन मैप PN SI SI मतलब की जॉंबी की आई-पी आड्रस पहले आएगी यहां पर PN लगाना बहुत ज्यादा इंपोटेंट है PN का यहां पर मतलब है डिसेबल दिपिंग अगर आप पिंग कर दोगे तो आपकी आई-पी आड्रस टार्गेट के पास पहुंच जाएगी और वो आपकी आई-पी आड्रस देख सकता है उससे डिटेट कर सकता है और वो तो हम चाहते ही नहीं है सबसे ज्यादा सिक्यूर स्कैंस में से एक है और इसलिए टाइमस कमजूमिंग भी है और अगर आप पिंग लगा तो आपने पूरी महनत खराब कर दी तो पिंग लगाना मोस्ट इंपोरेंट मस्ट है आगे बढ़ते हैं इस चेप्टर को आगे बढ़ाएं थोड़ा सा तो एक होस्ट को स्कैंड करने के लिए इसमें से हमारी अगर हम बात करें एक वर्णेबल जॉंबी फाइंड करना वो तो अलग था मतलब जॉंबी फाइंड करना वह बात अलग थी लेकिन आप स्कैंड करने में इतना टाइम देलिया तो पॉइंट भी नोट और यहां प्लास अगरेमेंटल है और यहां पे बहुत अची चीज में लगी कि आप एक पैकट को देख सकते है कि वह कब जॉंबी के पाश जा रहा है कैसे इप आप इड को इंक्रीमेंटल डिक्रीमेंटल चेक कर रहा है और यह सब आप प्रोसेस देख सकते हैं एंड मैप के थूर और यह आपको सभी scans के साथ provide करता है उसके लिए आपको एक flag specify करना पड़ता है जो कि है tag tag packet trace आप यह specify करने के बाद आप देख सकते कि Nmap क्या work कर रहा है तो आप यहाँ पे देख सकते है और deeply understand करने के लिए कि वो zombie के पास दा रहा है फिर zombie से incremental ID ला रहा है फिर zombie के IP address को spoof करके target को बेज़ा है तो यह सब आप यहाँ से देख सकते है जो कि important है मैं को quite bit interesting लगा so today's हमारे जो topics थे वो कुछ ऐसे थे हैं कि हमने idle scan की working सीखी sin packets ID ID IP ID कैसे work करते है हमने host को find सीखा IP मतलब क्या है zombie host को find करना सीखा जो कि little bit trigger hard था यह tracing the package जो मैंने अभी आपको जिखाया कि आप deep flow deep dive कर सकते हैं और package को check कर सकते हैं और इन सब को मिला कि हमारी बन जाती है today's activity so आगे बढ़ते हैं इसको थोड़ा सा उड़ा देते हैं और yeah thank you so much for watching guys see you soon good bye आप हमें जाए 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 इंस्ट्राग्राम ट्विटर एक तो मैंने इतनी अजीब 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 पिक्स लगाई है मैं क्या कहूं और यह फॉर्मट बहुत लोगों को पसंद आ रहा है तो उसके लिए इस जाए ज्दा टाइम भी लेता और अध्यादर ज्यादा होता है इसमें में ज्यादा कर सकते हैं और जैसे और प्रेक्टिकल भी दिखा दिया वैसे कोई बात नहीं है और में इतना टाइम पास क्यों क्यों कर रहा हूं I don't know वैसे दियू नहीं फॉर्मेट अपको पसंदा रहा है मैंने कह दिया यह बात अब तुम्हें वीडियो काट जानी चाहिए मैं आराम से काट हूँगा थो थैक्यों सुम्हें वे वीडियो कर वाचिए से यूसों गूओ जाया